जाने माने खगुलवीद और भवतिक शास्त्री शशिकुमार मधुसुदिन चित्रिका सोमवार को मुंबई में निधन हो गया। वे 84 साल के थे। उन्होंने सवर भवतिकी अर्थात सोलर फिजिक्स, न्यूटोन स्टार, ब्लैक होल और ग्रेविटेशनल लेंसिंग जैसे व शशिकुमार चित्रे के निधन पर दुख प्रगट किया है। 7 मई 1936 को मुंबई में जन्में SM चित्रे की प्रार्थमिक और उच्च शिक्षा मुंबई में ही हुई। कॉलेज के दिनों में उनके शिक्षक पी आर मसानी की प्रेरना से गणित के विशय में उनकी दिल्चस करने के बाद उन्होंने इंगलें में ही अपना काम शुरू किया। में हौकिंग के साथ उनका ऑफिस था। उन्होंने हौकिंग को तब देखा था जब हौकिंग अपने पैरों पर सीडियां चड़ सकते थे। वर्ष 2020 का फिजिक्स का नोबल पाने वाले रोजर पैन्रोज SM चित्रे के सहपाथी थे। उन्होंने University of Leeds में भी शोदकार्य जारी रखा जहां उन्होंने विख्यात एस्ट्रोनॉमर थॉमस कॉलिंग के साथ काम किया। उनका विशय था Magnet Hydrodynamics और Solar Physics. SM चित्रे ने अमेरीकी संस्थानों में भी अपना योगदान दिया। California Institute of Technology में उन्होंने विलियम कॉलर और कीप थॉर्ट जैसे बड़े विज्ञानियों के साथ काम करते हुए neutron star के रहस्यों को उजागर करने की कोशिश की। उनका मुलभूत कार्य सूर्य विज्ञान के इर्द गिर्द रहा। उन्होंने Solar Magnetic Activity Cycle, Solar Dynamo Theory और सूर्य संबंधित विज्ञान पर संशोधन किया। मुंबई में स्थेत Center for Excellence in Basic Science की स्थापना में उनकी भूमी का महत्व पूर्ण रही थी। चित्रे मुंबई में TATA Institute of Fundamental Research में पूर्व वरिष्ट प्रोफेसर थे, जहां से 2001 में वे सेवानिवृत्ध हुए थे। चित्रे Astronomical Society of India के पूर्व अध्यक्ष थे और होमी भावा फेलोशिप काउंसिल के मानत कारिकारी निदेशक भी थे। चित्रे ने Cambridge, Princeton, Sussex, कोलंबिया और वर्जीनिया जैसे कई विश्व विद्यालायों में विजिटिंग प्रोफेसर के रूप में काम किया था। ऐसे वरिष्ट विज्ञानी का निधन अपने आप में एक यूग का अस्त है। विश्व का विज्ञान जगत सदेव शशिकुमार चित्रे का रिनी रहेगा। ब्यूरो रिपोर्ट दूरदर्शन समाचार एहमदबाद